And welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं bandhan bank एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो bandhan bank में एक कंटिन्यू हमें गिरावट देखने को मिल रही है और बैक टू बैक अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट है, बट कहीं ना कहीं गाइस हमें इसमें, अ, हमें इसमें एक्टिव रहना होगा। अगर आपने bandhan bank को बाय किया है तो आपको इसमें एक्टिव रहना चाहिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि गाइस कुछ सपोर्ट लेवल्स ऐसे हैं स्टॉक में जो आपको लॉस से बचा सकते हैं। कुछ ऐसे सपोर्ट लेवल हैं जो आपको लॉस से बचा सकते हैं। और साथ ही अगर एक बात कहूँ तो अगर आप पैनिक में आकर इसे बेचने की सोच रहे हो तो गाइस बिल्कुल आप गलत हो। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कहीं ना कहीं स्टॉक में एक पॉजिटिव चीज़ आएगी गाइस। मार्केट गिर रहा है इसलिए स्टॉक में गिरावट है। और गाइस अगर आप शेयर होल्डर्स हो, लॉस में अगर आप चल रहे हो तो वेट करो। एक लेवल में ऐसा बताने वाला हूँ, उस लेवल को जब ये स्टॉक ब्रेक करेगा तभी आपको बेचना है, नहीं तो इस लेवल, इस स्टॉक में आपको होल्ड रखना होगा, कंसिस्टेंट रहना होगा, बिल्कुल अड़े रहना होगा जब तक हमारा लेवल अचीव ना हो जाए। अगर नए निवेशक हो तो बिल्कुल उनके लिए भी ये वीडियो इम्पोर्टेंट ही है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि नया, नई अपॉर्चुनिटी कभी भी जाने नहीं देनी चाहिए। मार्केट बार-बार ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं देता है गाइस। तो गाइस bandhan bank एलटीडी के बारे में काफ़ी कुछ बातें हम करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। तो गाइस बात कर रहे हैं bandhan bank एलटीडी के बारे में। अगर देखा जाए तो स्टॉक ने क्लोजिंग कहाँ पर दी है, क्लोजिंग की बात नहीं है यहाँ पर गाइस, अभी भी मार्केट में लाइव ही है और दो सौ इकहत्तर रुपये दस पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और देखा जाए तो स्टॉक गिरा कितना है, गिरा कितना है, छः रुपये बीस पैसे तक स्टॉक में गिरावट है। देखा जाए तो छः रुपये बीस पैसे तक स्टॉक में गिरावट है, साथ ही two point twenty four percent तक स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। वही गाइस अगर देखें, अब बढ़ते हैं आगे और देखा जाए, पहले हम बात करेंगे वन वीक के चार्ट फ्रेम पर। तो वन वीक के चार्ट फ्रेम पर मैंने क्लियरली बताया था कि गाइस कुछ ऐसा एक पैटर्न बन रहा है जहाँ से स्टॉक एक अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से स्टॉक गिरा, सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर गिरा, यहाँ पर सब रेजिस्टेंस लेवल से फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद कंटिन्यूसली स्टॉक ने रिट्रेस करके यहाँ से नीचे आना था, बट नहीं आया क्योंकि मार्केट पॉजिटिव था। यहाँ से सीधा ऐसा हो गया साइडवेज। अब मार्केट नेगेटिव है पर तो भी इसमें ज़्यादा गिरावट नहीं है गाइस। अब लेवल्स की अगर बात करें तो पहले हम यहाँ पर समझेंगे, तो यहाँ पर आपको वेट करना है। यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, साइडवेज गया, रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो गाइस यहाँ पर कई बार इस लेवल को टेस्ट कर रहा है। अगर इस लेवल को, अगर इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक कर देता है तभी आपको सेल करना है, क्योंकि यहाँ से गिरावट सीधा नीचे आएगी और नीचे अगर इस लेवल को ब्रेक किया तो मान लीजिएगा इस तो यहाँ से काफ़ी तगड़ी गिरावट आएंगी, 153 तक भी स्टॉक जा सकता है, तो ऐसा भी हो सकता है, बट जब लेवल को ब्रेक करे तब, नहीं तो आपको वेट करना होगा इस लेवल का। अगर यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो ऊपर के लेवल्स भी हमें इजी तरीके से अचीव होते हुए नज़र आ जाएंगे। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट लेवल थे जो हमने आपसे डिस्कस किए हैं। इन लेवल को आप अपनी वॉच लिस्ट में रख लेना और अगर नए निवेशक हो तो बिल्कुल एक अपॉर्चुनिटी मिलेंगी आपको इस लेवल पे बाय करने के लिए। इस लेवल पे बाय अगर कर लिया तो बिल्कुल अच्छे रिटर्न्स इसमें बन सकते हैं। बढ़ते हैं अब आगे और देखो तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना गिरा है। चार पौ रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक गिरा है 1.72% के हिसाब से, और वन मंथ के टाइम फ्रेम पर चौबीस रुपये चालीस पैसे तक स्टॉक गिरा है माइनस आठ पॉइंट छब्बीस परसेंट के हिसाब से। वही अब बढ़े तो आगे छः महीने के टाइम फ्रेम पर अड़तालीस रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक में गिरावट है पंद्रह पॉइंट अट्ठासी सॉरी अट्ठाईस परसेंट के हिसाब से। वही अब बढ़े आगे तो यहाँ पर ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे एक सौ उनतीस रुपये दस पैसे तक स्टॉक गिरा है, मतलब चार सौ रुपये से स्टॉक में बैक टू बैक गिरावट आती हुई नज़र आ रही है। ओपन कहाँ हुआ था गाइस स्टॉक, तो ओपन हुआ था दो सौ सतहत्तर रुपये पचानवे पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था दो सौ उन्यासी रुपये अस्सी पैसे का और लो लगाया था दो सौ सत्तर रुपये सत्तर पैसे का। मार्केट कैप तिरतालीस पॉइंट छाछठ हज़ार करोड़ का है। डिविडेंड की बात करूँ ज़ीरो पॉइंट सैंतीस परसेंट का डिविडेंड भी स्टॉक देता है, तो डिविडेंड के मामले में भी स्टॉक अच्छा नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें फिफ्टी टू वीक्स का हाई और फिफ्टी टू वीक्स का लो, तो यहाँ पर हाई की अगर बात करें चार सौ तीस रुपये सत्तर पैसे का हाई हमें नज़र आ जाएगा और लो अगर देखें दो सौ उनसाठ रुपये पच्चीस पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। वही अब बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल के बारे में, तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए दो सौ बयासी रुपये पचासी पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल दो सौ अट्ठासी रुपये चालीस पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर दो सौ इक्यानवे रुपये अस्सी पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की अगर बात करें दो सौ तिहत्तर रुपये नब्बे पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल दो सौ सत्तर रुपये पचास पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल दो सौ चौंसठ रुपये पचानवे पैसे का दिख जाएगा। वही अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे प्राइस परफॉर्मेंस। तो प्राइस परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो वन वीक का अगर देखें तो प्लस में है, बाकी अगर देखेगा इस पिछले तीन सालों से माइनस में नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव आने की कोशिश करेगा, क्योंकि पिछले कई सालों से ये माइनस में है गाइस। अब बात करेंगे ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी। ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी इंपॉर्टेंट है तो उन्हें भी देख लेते हैं। तो आज के दिन का अगर देखा जाए ट्रेड वैल्यू तो तिरतालीस लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाएगा। यस्टरडे की बात करूँ 59 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 19 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज 94 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 29 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और गाइस वही अगर बात करें वन मंथ का एवरेज तो 74 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और देखिए जाए कॉम्बिनेंट डिलीवरी तो कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें देखने को मिल जाएगी यहाँ पर 24 लाख के समथिंग की। तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी हमने डिस्कस कर लिए गए। सब बढ़ते हैं हम आगे और देखते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कहते हैं। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में देखा जाए तो कहीं ना कहीं 75 परसेंट लोग अभी भी यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं। बाय कॉल दिया जा रहा है 75 परसेंट लोगों की ओर से और 25 परसेंट लोग जो हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए। तो गाइस डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको क्या करना है। जो लेवल्स मैंने बताए हैं उन लेवल्स के हिसाब से अगर चलोगे तो बिल्कुल लॉस से बच सकते हो। जैसे ही लेवल्स को ब्रेक करे वैसे ही आपको बेच देना है, ज़्यादा सोचना नहीं गाइस, नहीं तो 150 तक भी स्टॉक जा सकता है, आपको ध्यान में रखना होगा। तो अब बढ़ते हैं आगे रेवेन्यूज़ की ओर। रेवेन्यू अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू अच्छे खासे बढ़े हैं। देखे 2021 में तगड़ा रेवेन्यू गेन किया था 12,524 करोड़ का। नेट प्रॉफिट अगर देखें तो नेट प्रॉफिट को हम डिस्कस करते हैं। 2017 से 2020 तक अच्छा बढ़ा है। 2017 में 1112 करोड़, 2018 में 1346 करोड़, 2019 में उन्नीस सौ बावन करोड़, 2020 में 3024 करोड़ है और 2021 की बात करें तो 2205 करोड़ के आसपास है, प्लस में है हालांकि। और देखा जाए यहाँ पर क्या कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स की होल्डिंग उनचालीस पॉइंट निन्यानवे परसेंट है, एफ I की होल्डिंग तगड़ी है तैंतीस पॉइंट इकसठ परसेंट, डी I की होल्डिंग कम है पर अच्छी है टू पॉइंट फाइव परसेंट और पब्लिक होल्डिंग है तेईस पॉइंट नौ परसेंट। तो गाइस स्टॉक में काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई है और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.